भार्तिया ग्रहम अंतुराले ने जाकिर नायक के एंजियों पर लगा बैन 5 साल के लिए बढ़ा दिया है साल 2016 में लगा ये बैन इस साल खत्म होना था बैन की बज़ा जाकिर नायक के भड़काऊ भाशन है सबसे पहले समझते हैं कि ये बैन लगा क्यों था जुलाई 2016 में बांगलादेश की राजधानी धाका में 5 आतंकियों ने हमला किया इस हमले में 29 लोग मारे गए खटना की जांच में आतंकियों ने बताया कि वो जाकिर नायक के भशनों से पभावित है इसके बाद जाकिर नायक के एंजियो इस्लामिक रिसोर्च फाउंडेशन पर UAPA के तहत बैन लगा दिया गया साल 2016 में ही जाकिर नायक भारत छोड मलेशिया भाग गया था पर मसला ये है कि कई देशों में बैन के जाने के बावजूद जाकिर नायक के कई विडियो अभी भी इंटरनेट पर मौजूद है इतना ही नहीं गूगल पर जाकिर नायक के करीब 40 लाक वेब पेज मौजूद है योट्योब पर पिछले एक साल के डेटा के अनुसार भारत में सबसे ज्यादा जम्व कश्मीर में जाकिर नायक को सर्च किया जा रहा है इसके बाद मेघालय, असम, पश्चिम बंगाल और मनीपूर में जाकिर नायक को सबसे ज्यादा सर्च किया गया है वहीं पंजाब, राजस्थान, उडिसा, मज़प्रदेश और हिमाचल प्रदेश में जाकिर नायक सबसे कम सर्च किया गया है सरकार की माने तो इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन अब भी ऐसी गतविद्यों में शामिल है जिससे देश की सुरक्षा को खत्रा है खुद को इस्लामिक धन का प्रचारक बताने वाले नायक पर देश के धार्मिक समूहों के बीच नफरत को बढ़ावा देने और एक खास धन के युगाओं को आतंतुबादी गतविद्यों में शामिल करने का आरोख है इसके ही ये बैन बढ़ाया गया है पर इंटरनेट पर नायक की लोग प्रिता बताती है ये वो इसके जरिये अभी भी लोगों को प्रभावित कर रहा है जो एक चिंता का विशे है विवादित भाशन देने की वज़ों से कैनड़ा बांगलदेश जैसे कई देशों ने नायक को बैन कर रखा है सरकार नायक को भारत लाने की कोशिश कर रही है जिसके लिए मलेशा सरकार से बाद भी की गए है लेकिन फिल्हाल इस पर सहमती नहीं बन पाई है और बे ऐसी ये खबरों के लिए आप देखते रहे हैं